अपराधिक घटनाई रुकने का नाम नहीं ले रही है कुछ दिन पहले ही वन्विभाग और लकडी तसकरों की बीच वोड़ भेड हुई थी जिसमें वन्विभाग ने एक लकडी तसकर को गिरफतार किया था इसके बावजूद लकडी तसकरों के होसले इतने बुलंद हो गए है कि जंगल में गस्त पर गए वन्विभाग पर फायरिंग शुरू कर दी मिले जानकारी के होताबिक घटना तराई केंद्रे वन्वरभाग के पीपल पड़ाव रेंज की है जहां रेंजर रूप नरायन गौतम सही दो अन्यवनकर्मियों की बोई लगी है फिलाल भायल वनकर्मी सुरप्षित है हाला कि सुचना मिलते ही मौके पर वन्वरभाग के अधिकारी खरना स्थल पर पहुँचे वही पीपल पड़ाव के रेंजर रूप नरायन गौतम ने बताये कि उन्हें सूसना मिली थी कि करीब आध़ दर्जिन से अधिक वन्वरभाग लगवन लकडी काटने के फिराग में है जिसके तुरंध बाड टीम ने मौके पर शाबे मारी की तो वन्वरभा लेकिन वनकर्मियों को देखते ही तस्क्रों ने फाइरिंग शुरू कर दी जिसके बाद वनकर्मियों ने भागतर अपनी जान बचाई हालाकि फिलनी जान वागता है